हेलो गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इंग्लिश के आईएमपी क्वेश्चन जो कि class 12 के स्टूडेंट्स के लिए होने वाले हैं। और इससे पहले हमने पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड अपलोड कर दिया है, उनमें हमने प्रीवियस चैप्टर के जो आपके क्वेश्चन हैं उनके क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराए हैं। और आज के इस वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर के क्वेश्चन आपको देने वाले हैं। और यहाँ पे हम चैप्टर 11 से आज आईएमपी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और आपको बता दें एक बात कि हमारे चैनल पर target 90 percentage plus batch start किया गया है। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए 11 चैप्टर है जो आपका my father travels, इसके आईएमपी क्वेश्चन सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट चैप्टर जो आपका है chapter eleventh my father travels. अब इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, why does the poet call the children sullen. अब देखिए ये जो क्वेश्चन है पूरे, यहाँ पे हम टोटल आज आपको तीन चैप्टर के क्वेश्चन देने वाले हैं और तीनों चैप्टर के क्वेश्चन प्रीवियस टेन ईयर के क्वेश्चन पेपर से लिए गए हैं, जो पिछले दस साल के क्वेश्चन पेपर होते हैं उनसे लिए गए हैं। तो बहुत ज़्यादा आईएमपी क्वेश्चन है ये 2021 के लिए। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपने देख लिया। इसके बाद है हमारा second question, give the central idea of the poem. अब यहाँ पे जो my father travels है ये पोएम है और इसका आपको सेंट्रल आइडिया मीन्स समरी आप कह सकते हैं वो आपको देना है। इसके बाद है next question, why does the poet refer to the father thinking of nomads entering a subcontinent through a narrow pass. अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what light does the poet throw on the decline of social values. अब ये थे हमारे इलेवेंथ चैप्टर के क्वेश्चंस। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट चैप्टर है ट्वेल्थ। ट्वेल्थ चैप्टर है हमारा youth and the task ahead. अब यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा आप देख सकते हैं, why does the author want our youth to be physically and intellectually strong. अब ऑथर क्यों चाहता है कि हमारे जो यूथ हैं, युवक हैं, वो फिजिकली और इंटेलेक्चुअली स्ट्रॉन्ग रहें। अब यहाँ पे आपको आंसर देना है। चार मार्क्स में आंसर ये पूछ सकता है क्वेश्चन, या फिर दो मार्क्स में भी ये क्वेश्चन पूछ सकता है। अब इसके बाद है हमारा next question, what does the author mean by patriotism. अब यहाँ पर बताना है आपको ऑथर पैट्रियोटिज्म से क्या समझते हैं। और मैं आपको एक बात और बता दूं, mp board का जो पेपर आता है इंग्लिश का वो बिल्कुल इजी आता है, आता है बट लेंदी आता है। तो आपको फास्ट प्रिपरेशन करना होगा और अच्छे से लिखना होगा। और इसके बाद है हमारा next question, what according to the writer are the thing to be done for strengthening strengthening the country. अब यहाँ पे आपको पूरा आंसर लिखना है, चार मार्क्स के लिए ये क्वेश्चन पूछ सकता है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, describe in brief all the four dimension in which our youth must equip themselves. अब यहाँ पे आपको डिस्क्राइब करना है जो फोर डायमेंशन इस चैप्टर में बताए गए हैं, यूथ जो हमारे यूथ के लिए कौन से डायमेंशन हैं जो एक्यूपाई करने होंगे। तो यहाँ पर चार डायमेंशन बताए गए हैं। एक तो आपका फिजिकली, इंटेलेक्चुअली, पैट्रियोटिज्म और एक डायमेंशन और है मुझे याद नहीं है, तो आपको इनके बारे में ब्रीफ में डिस्क्राइब करना है। अब इसके बाद है हमारा next question, how according to doctor Karan Singh can the youth repay their debt to society. अब ये क्वेश्चन दो मार्क्स में पूछ सकता है और यहाँ पे मैं ट्राई करूँगा कि आपको मार्क्स भी बताता जाऊँ कि कितनी मार्क्स में क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है बोर्ड एग्जाम में। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट चैप्टर है थर्टीन्थ। अब chapter thirteenth on his being arrived at the age of twenty three. अब ये काफ़ी शानदार चैप्टर है लेकिन स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आता है। अगर आप कमेंट करेंगे तो इसके ऊपर हम एक अलग से वीडियो अपलोड कर देंगे और इस चैप्टर की समरी आपको हिंदी में एक्सप्लेन कर दी जाएगी। अब यहाँ पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, what has time stolen from the poet. अब यहाँ पे स्टोलन आप समझ सकते हैं कि जो 23 की एज होती है वो यहाँ पे पोएट के ऊपर जो पोएट की एज है 23 उसके ऊपर ये चैप्टर है पूरा। आप अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको समरी इजीली समझ में आ जाएगी। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, briefly describe Milton's feelings on his having arrived the age of 23। और ये क्वेश्चन देख सकते हैं आप, ऊपर का जो क्वेश्चन है ये दो मार्क्स के लिए आईएमपी है और नीचे वाला भी दो मार्क्स के लिए क्वेश्चन आईएमपी है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, give the central idea of the poem. देखिए मैं हमेशा से आप लोगों से बोलता हूँ कि इस टाइप के question give the central idea of the poem या फिर चैप्टर की समरी पूछी जाए तो इसमें आपको कुछ नहीं करना है, जो कुछ आपने चैप्टर में पढ़ा है, चैप्टर की समरी है वो आपको लिख देनी है। और इस टाइप के क्वेश्चन चार मार्क्स के लिए बोर्ड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो आपको अच्छे से प्रिपेयर करना होगा। और इसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर से, जो आपका चैप्टर थर्टीन है, क्रिटिकली एनालाइज द पोएम. यहाँ पे सेम टाइप का क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको सेंट्रल आइडिया एक्सप्लेन करना है पोएम का और यहाँ पे critically analyse the poem means poem की जो समरी है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो आपको सभी चैप्टर की समरी हिंदी में पढ़ना है। जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ, अगर आपने अभी तक कमल प्रकाशन की गाइड परचेस नहीं की है तो आप MPBOARD के लिए परचेस कर सकते हैं, उसमें आपको हिंदी में समरी मिल जाएगी और आप हिंदी, हिंदी में समरी एक्सप्लेन सॉरी पढ़ सकते हैं और अच्छे से समझ सकते हैं। और अगर आप कहेंगे तो मैं इसके ऊपर वीडियो बना दूंगा और पूरे चैप्टर की समरी हिंदी में एक्सप्लेन कर दूंगा। तो I hope video सभी को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और आप सभी को मैं एक बात और बता दूं लास्ट में कि टारगेट 90% प्लस बैच जो हमारे चैनल पर चल रहा है आप सभी को पता है। और यहाँ पे हम biology, physics, chemistry, maths, Hindi और इंग्लिश के आईएमपी क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराते हैं। और आप Study Gear चैनल को सब्सक्राइब करके Study Gear फैमिली का हिस्सा बन सकते हैं। And guys thanks for watching again. और आप यूट्यूब के अलावा हमें इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं और सभी चैप्टर के वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड हैं जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे मिल जाएगी, तो आप वहां से सभी।